राइट गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के V3 device के अंदर आप एप्लीकेशन का क्लोन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। That means अगर आप एक एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो आप उसी एप्लीकेशन को दो एप्लीकेशन में कन्वर्ट कर सकते हो और अलग अलग नंबर से या फिर अलग अलग अकाउंट उसके अंदर आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलो हम दिखाते हैं कौन सी सेटिंग्स है एंड गाइज आप इसे अपने फ़ोन के अंदर कैसे यूज़ करेंगे। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर क्लोन ऐप की, तो हमारा जो व्हाट्सअप है आपको देखने को मिल रहा होगा, एक फर्स्ट और सेकेंड है और ये ऑलरेडी क्लोन है हमारा जो व्हाट्सअप है, तो इसलिए हम यहाँ पर क्लोन ऐप का यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ोन के अंदर। और आपको भी बताते हैं कौन सी सेटिंग्स है एंड आप अपने फ़ोन के अंदर इसे कैसे यूज़ करेंगे। इसे करने के लिए जस्ट आपको सेटिंग्स को क्लिक करना होगा। यहाँ पर हमारा सेटिंग्स है और गाइज यहाँ पर जो आपको सेटिंग्स मिल रही है, मे बी शायद आपको भी सेम सेटिंग्स मिल जाएंगी। आपको नीचे आना, स्क्रॉल डाउन करके लास्ट वाला ऑप्शन चूज करना है ऐप क्लोन का, इसको जस्ट क्लिक करना है। डिसेबल the clone button है यहाँ पर, अगर ये ऑफ है आपका तो इसको आप ऑन कर लेना, जिससे आप जो अपने फ़ोन के ऊपर इजीली क्लोन बटन का यूज़ कर पाएँ। तो अगर ये ऑफ है तो आप जस्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे, इजीली ऑन हो जाएगा। ऐप क्लोन इंस्ट्रक्शंस है, अगर आप इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इसे रीड करके भी अपने फ़ोन के अंदर ईजिली क्लोन ऐप का यूज़ कर सकते हैं। हालांकि गाइस कुछ डिवाइस ऐसे होते हैं जो न्यू फ़ोन स्मार्टफोन्स है, उसके अंदर आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट में ही एप्लीकेशन मिल जाते हैं, जिसे आप सेटिंग से ही क्लोन कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आप सेटिंग से नहीं, आप सिंपली होम स्क्रीन से क्लोन करेंगे। तो होम स्क्रीन से क्लोन कैसे करेंगे, उसे करने के लिए आपको कट बटन प्रेस करना है। हालांकि ये जो एप्लीकेशन है आप यहाँ पर देख सकते हो, डबल व्हाट्सअप, एक मैं व्हाट्सअप को डिलीट करता हूँ यहाँ से, मैं इसको लॉन्ग प्रेस करूँगा और व्हाट्सअप को यहाँ से कट करूँगा तो हमारा एक व्हाट्सअप डिलीट हो जाएगा। अब गाइज ये हमने हाइड करा है तो इसलिए हाइड आइकन में ये सारी चीज़ें शो कर रही है। हालांकि मैं यहाँ पर कहीं और क्लिक कर दूँ तो यहाँ पर भी आपको आइकन्स के साथ आपको कट बटन मिल रहा है। That means अगर आप इसको यहाँ से कट करें, सिंपली कट मैंने कर दिया, अब ये अनइंस्टॉल हो जाएगा हमारे फ़ोन से। लेकिन अगर मैं वहाँ पर व्हाट्सएप पे आऊँ तो व्हाट्सएप के साथ आपको एक कट बटन के साथ आपको एक प्लस का साइन भी मिल रहा है। अगर मैं इस प्लस साइन को हम यहाँ पर प्रेस करते हैं तो हमारे पास जो है एक सिंगल सेकंड व्हाट्सअप यूज़ हो जाएगा, लाइक सेकंड व्हाट्सअप क्रिएट हो जाएगा, जिसे हम अलग अलग मल्टीपल अकाउंट से रजिस्टर कर सकते हैं। अगर मैं इस पर क्लिक करके यहाँ पर मैं चाहूँ तो कोई और अकाउंट यहाँ पर रजिस्टर कर सकता हूँ। हालांकि आप अगर ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। देखो मैंने इस पर क्लिक करा, ये व्हाट्सअप हमारे फर्स्ट वाले में ऑलरेडी रन कर रहा है और मैं यहाँ पर सिंगल कंटिन्यू करके यहाँ पर कोई और यहाँ पर लगा सकता हूँ व्हाट्सअप। हालांकि मेरा इंटरनेट एक्सेस नहीं है इसलिए ऐसा बता रहा है, तो मैं अगर इंटरनेट इसको कनेक्टिविटी दे दूंगा तो ये प्रॉपर हमारा ऑन होने लगेगा। सो, ऐसे ही कुछ यूज़ किया जाता है ऐप क्लोन सेटिंग्स का। I hope guys आप समझे होंगे कैसे इसका यूज़ करना है। हालांकि ये डिपेंड करता है कि आपका फ़ोन जो है कितने एप्लीकेशन को क्लोन करने के लिए कैपेबल है, उसी हिसाब से एप्लीकेशन को क्लोन करता है। मेरा जो फ़ोन है सिर्फ व्हाट्सएप को क्लोन कर सकता है, इसलिए हमारे फ़ोन के अंदर व्हाट्सएप पर ही आपको प्लस का साइन मिला और जितने एप्लीकेशन और आप देख रहे हैं वो किसी एप्लीकेशन पर आपको प्लस का सिंबल नहीं मिल रहा है, इसलिए ये एप्लीकेशन क्लोन नहीं हो सकती। सो, उम्मीद करते हैं गाइज आप समझ गए होंगे क्या यूज़ होता है इस ऐप क्लोन सेटिंग्स का। I hope आप यूज़ कर पाएंगे अपने फ़ोन के अंदर ईजिली इसका। लेकिन गाइज अगर फिर भी आपके मन में इसके रिगार्डिंग कोई कंफ्यूजिंग वगैरह है तो नीचे कमेंट सेक्शन है, आप हमें कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएगा।